हेलो दोस्तों and welcome to Intra Cognition. और इस वीडियो में हम समझेंगे Human Resource Management का इवोल्यूशन कैसे हुआ। अब आज हम देखते हैं हर कंपनी में हमको एक एचआर डिपार्टमेंट मिलता है, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट। लेकिन क्या आज जो है सिचुएशंस, जो प्रेजेंट कंडीशंस है, क्या हमेशा से ये एचआर डिपार्टमेंट कंपनी में होता था? अगर नहीं तो फिर जो मैनेजमेंट है, जो फैक्ट्रीज थी पहले, वो कैसे वर्कर्स का मैनेजमेंट करती थी या क्या प्रोसेस था उसको मैनेज करने का, कौन-कौन से Concept आए और आज जो प्रेजेंट कंडीशन में है हम यहाँ तक हम किन-किन चेंजेस के साथ पहुँचे। तो मेजर जो चेंजेस है वो हम देखेंगे इस वीडियो में कि पहले जो काम होता था वो ज़्यादातर हाथों से होता था। फिर हम जानते हैं कि लेट एटीन सेंचुरी में हमारा इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ, फिर जो जो काम हाथों से होता था वो मशीनों से होने लगा और मेजर चेंज आया जिसको हमने नाम दिया Factory System। अब इस Factory System ने बहुत कुछ चेंज किया सोसाइटी में, इकोनॉमी में, बहुत सारे चेंजेस किए। तो उन चेंजेस को समझेंगे। अब इन फैक्ट्रीज़ में किस तरह से लोगों का मैनेजमेंट जो होता था वो समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद इन फैक्ट्रीज़ जब बनना शुरू हुई तो फैक्ट्रीज़ के अंदर कुछ एक्सपेरिमेंट्स होने लगे और इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट जो हुआ वो Hawthorne Experiment था, जो शिकागो यूएस में हुआ। और इसका जो ह्यूमन रिलेशंस अप्रोच या ह्यूमन रिसोर्स अप्रोच पे बहुत बड़ा योगदान है। तो ये एक्सपेरिमेंट्स क्या थे और इसके क्या रिजल्ट निकले, इसको समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद कि ह्यूमन Human Relations Movement हुआ, उसमें क्या-क्या डिमांड्स थी, उसमें क्या-क्या चेंजेस आए वो समझेंगे। और एट लास्ट जो Human Resource Management जो आज जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसको समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ क्या होता है, कैसे मैनेज होता है। तो शुरू करते हैं हम Factory System। देखिए ये ग्राफ है, इसमें हम देख सकते हैं कि कैसे कैसे जो आज हम देखते हैं Human Resource Management वो कैसे कैसे इवॉल्व हुआ। पहले जो वेलफेयर ऑफिसर्स हुआ करते थे फैक्ट्रीज में नाइनटीन एटीन नाइन्टीज़ और नाइनटीन थर्टीन तक आप देख सकते हैं इस ग्राफ में। तो पहले वेलफेयर ऑफिसर्स, फिर वहाँ से चेंज हुआ लेबर मैनेजर, फिर पर्सनल मैनेजमेंट होने लगा, फिर Human Resource Management, और आज जो Concept है वो है ह्यूमन कैपिटल या लोगों, पीपल सेंट्रिक, है ना। तो पीपल अप्रोच, लोगों को ध्यान में रख के सारा जो मैनेजमेंट होता है वो होता है। तो कैसे कैसे ये इन सारी इस ग्राफ को हम और डिटेल में समझेंगे आगे, डिस्क्राइब मैं करते जाऊँगा इसके साथ साथ। तो समझने की कोशिश करते हैं कि Factory System क्या था, इसने क्या मेजर चेंजेस लाए। तो देखिए हम जानते हैं कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जो शुरू हुआ वो eighteen, late, late eighteen century में शुरू हुआ, यानी कि 1750। आप जानते हैं कि सेंचुरी, एटीन सेंचुरी यानी 1701 से जो 1800 का जो पीरियड है उसको हम एटीन सेंचुरी बोलते हैं, है ना। तो लेट एटीन सेंचुरी यानी 1750 के बाद से ये शुरू हुआ और ये चला second half of twenty century यानी 1950 टू 2000 तक के अलग-अलग देशों में चलता रहा। अब इसके आने से क्या-क्या चेंजेस हुए। अब देखिए इसने बहुत सारे चेंजेस किए ना। पहले जो सारे काम होते थे वो स्किल से, लोगों के हाथों से होते थे और सब लोग अपनी स्किल्स यूज़ करके चीज़ें बनाते थे, हैंडीक्राफ्ट जो होता था। लेकिन उसके बाद जो हाथों की स्किल्स है, जो वो वर्कर्स हाथों से काम करते थे, वो मशीनों से होने लगा। और उसने उसके बाद जो हुआ कि पहले जो लोग हैं बिजनेस खुद का करते थे, अपने घरों में प्रोडक्ट्स बनाते थे, बेचते थे, लेकिन उसके बाद ये हुआ कि वो अपनी मजदूरी देने लगे, मजदूर बन बन गए लोग, मतलब हाथों से जो काम करते थे वो फैक्ट्री में जाके खुद मजदूर बने और कंपनीज उनको सैलरी देती थी। तो एक वेज सिस्टम यहाँ पे शुरू हुआ, वेज लेबर वाला जो सिस्टम वो शुरू किया। तो पहला चेंज तो यही था कि इसने वेज लेबर क्रिएट किया कि जो ऑनर थे कंपनी के वो हायर करते थे और पैसा देते थे मजदूरी का, ना कि जो बिजनेस है वो डायरेक्ट, मतलब पहले चीज़ों के पैसे नहीं, मजदूरी के पैसे दिए जाते थे। तो ये पहला चेंजेस हुआ। और दूसरा चेंज ये हुआ कि जो जितने भी लोग थे आसपास के गांव के, वो एक सेंट्रल, जो सेंट्रल लोकेशन थी जहाँ पे प्रोडक्शन होता था, जो फैक्ट्री थी, सारे लोग अलग-अलग जो आपस में जुड़े हुए नहीं थे, वो सारे लोग जाके वहाँ मिलते थे और आपस में मिल के काम करते थे। तो एक बड़ा चेंज ये भी था। उसके बाद जो मेजर और जो चेंजेस आए वो ये थे कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जो था वो ख़त्म हो गया, क्योंकि हैंडीक्राफ्ट जो थे वो बड़ी मेहनत से अपना बनाते थे और जो प्रोडक्ट्स बनाते थे और उनको टाइम भी लगता था, लेकिन फैक्ट्रीज़ के आने के बाद मशीनों से वो प्रोडक्ट कम दाम में और काफ़ी अच्छी क्वालिटी में बनने लगे, तो उनको मार्केट से उन्होंने बाहर फेंक दिया जो हैंडीक्राफ्ट वर्कर्स थे। उसके बाद इसमें एक अच्छी चीज़ ये हुई कि जो लोगों के पास कोई प्रोडक्शन या सोर्स ऑफ अर्निंग नहीं था, जो कोई कुछ घर पर अपना कुछ काम नहीं कर पाते थे, वो लोग भी अपनी मजदूरी करते थे फैक्ट्रीज़ में जाके, तो उनको भी नौकरियाँ मिलने लगी। उसके बाद इसने ये किया कि जब बहुत सारे लोग एक ही जगह पे, आप, अभी हमने देखा कि बहुत अलग-अलग जगह से लोग आके एक ही कंपनी में काम करते थे, तो उनको मैनेज करने के लिए जो सुपरवाइजिंग की नेसेसिटी है वो क्रिएट हुई। उसके बाद ऑटोक्रेटिक पर्सनल प्रैक्टिसेस शुरू हुई, यानी कि जो डिसीजन थे इतने सारे लोगों के वो सिर्फ एक सुपरवाइजर या ऑनर होता था कंपनी का वही लेता था, जो वर्कर्स होते थे उनको डिसीजन मेकिंग में जो था योगदान नहीं था उनका। तो ऑटोक्रेटिक का मतलब कि सिर्फ उन सारे लोगों का डिसीजन वो ऑनर या जो सुपरवाइजर होगा वही लेगा। अब जो लेबर था उनको कमोडिटी के रूप में लिया जाने लगा, यानी कि कोई सामान हो जैसे कि वो, तो जो लेबर है उसको खरीदा जाता था, मजदूरी को खरीदा खरीदा जाता था। जैसे हम सामान को खरीदते हैं उस समय पे उन मजदूरों को खरीदा जाता था और जो काम वो करते थे उसका वो पैसा उनको दिया जाता था। और जो इसका जो एम था इस Factory System का वो यही था कि जो प्रॉफिट है एम्प्लॉयर का, जो ऑनर है फैक्ट्री का, उसका प्रॉफिट को मैक्सिमाइज किया जाए, प्रोडक्शन को बढ़ाया जाए। बाकी वहाँ पे ह्यूमन जो फैक्टर था उसको पूरी तरह से नेग्लेक्ट किया, मतलब जो फोकस था वो सिर्फ सामान पे था, मार्केट पे था और प्रोडक्शन को बढ़ाने पे था, यानी कि ह्यूमन फैक्टर को यहाँ पूरे तरह से नेग्लेक्ट किया गया। तो अब ये जो ऑनर होते थे फैक्ट्री के, ये कैसे उस कंपनी को मैनेज करते थे, तो यहाँ पे ये कि एक मैनेजर रखा जाता था जो सुपरवाइज़र आप बोल सकते हैं, और वो सुपरवाइज़र उन सारे लोगों को काम करने, जो काम करते थे वहाँ, उनको मैनेज करता था। कैसे? अब यहाँ पे देखिए जो फोर्स एंड फियर से, यानी कि बल और बल और डर से वो उन सारे मजदूरों को मैनेज करता था। हम बहुत सारी मूवीज़ में देखते हैं मारते थे और काफ़ी जो एक्सप्लॉयटेशन होता था वर्कर्स का, तो ये सारी चीज़ें हुई है उस समय उसके Factory System में। और उसके बाद क्या हुआ कि जो धीरे धीरे कुछ चेंजेस आए, जैसे कि जो फैक्ट्रीज थी उनके जो ऑनर थे वो वॉलंटरीली उन्होंने क्या चेंज किया, उनका उन्होंने वेलफेयर के लिए भी काम करना शुरू किया, जो वर्कर्स है उनके भले के लिए कुछ काम करना धीरे धीरे शुरुआत हुई। तो यहाँ पे एक एग्जांपल है, जैसे कैडबरी की कंपनी और रॉन्ट्री जो कंपनी है, उन्होंने इंडस्ट्रियल वेलफेयर वर्कर्स को हायर किया, रिक्रूट किया, ताकि वो लोगों का भला भी देख सके, वेलफेयर ऑफ एम्प्लॉयज़, मतलब जो वर्कर्स काम कर रहे हैं उनके वेलफेयर के लिए उन्होंने उन वेलफेयर ऑफिसर्स को हायर करना भी शुरू किया। तो ये मेजर चेंजेस जो थे Factory System में वो हुए। और जो आप ग्राफ में देख सकते हैं, जो पहला जो था हमारा वो वेलफेयर ऑफिसर्स हुआ करते थे, तो उन वर्कर्स के लिए वेलफेयर करने के लिए लोगों को हायर किया जाने लगा। तो एक पहला हमने ये देखा कि Factory System इसने कैसे वर्किंग कंडीशन को, मैनेजमेंट को चेंज किया। और उसके बाद जो फैक्ट्री जब सेटअप हो गई तो Hawthorne स्टडीज़, इसका बहुत बड़ा नाम है और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसको, इसमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कंडक्ट हुए, लगभग ये आठ साल तक एक्सपेरिमेंट चले और यहाँ से क्वेश्चन बनने की पूरी उम्मीद होती है क्योंकि इसमें बहुत सारे एक्सपेरिमेंट थे और इसके क्या रिजल्ट थे ये हम समझने की कोशिश करते हैं। तो इसमें टोटल चार एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट हुए। पहला हमारा था इल्यूमिनेशन टेस्ट, यानी कि प्रकाश की मात्रा को कैसे कम ज़्यादा किया जाए ताकि प्रोडक्टिविटी पे क्या चेंज आएगा। दूसरा हमारा था रिले असेंबली टेस्ट। रिले का मतलब यहाँ पे टेलीफोन में एक स्विच होता है जो एक ही सिग्नल से बंद चालू दोनों होता है, तो वो चीज़ उसमें भी एक टेस्ट हुआ, जो रिले असेंबली में जो लोग काम करते थे उनके ऊपर एक टेस्ट हुआ। उसके बाद मास इंटरव्यूज़ हुए, लगभग इक्कीस सौ लोगों का इंटरव्यू लिया गया और वहाँ से भी उनसे पूछा गया कि आप प्रोडक्टिविटी या फिर उनको क्या तकलीफ है। फिर उसके बाद बैंक वायरिंग टेस्ट। अब देखिए ये कब हुआ, ये, ये जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो उन्नीस सौ चौबीस से उन्नीस सौ बत्तीस के बीच में, ये आठ साल के बीच में ये चारों एक्सपेरिमेंट किए गए। और ये कहाँ हुआ? Hawthorne प्लांट पे हुआ, इसीलिए इसका नाम Hawthorne स्टडीज़ है। Hawthorne प्लांट, ये प्लांट कहाँ पे था? शिकागो यूएसए में। अब ये कौन सी कंपनी का प्लांट था? Western electric company. आगे देखते हैं कि किसने कंडक्ट किया, तो एल्टन मायो ने इसको कंडक्ट किया और ये इंपॉर्टेंट नाम है, आप इसको ध्यान रखिए। और ये कौन थे? ऑस्ट्रेलियन साइकोलॉजिस्ट थे और सोशियोलॉजिस्ट थे, जो इंडस्ट्रियल रिसर्च पढ़ाते थे हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में, ठीक है, यूएस में। और उसके बाद ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि इनको father of human relations movement भी कहा जाता है। अब ये Human Relations Movement हम देखेंगे इस वीडियो में आगे, तो इनको ये एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि इनको father of human relations movement कहा जाता है। अब आगे कि इनकी एक बुक है, वो भी इंपॉर्टेंट है, जो नाइनटीन थर्टी थ्री में आई। उस बुक का नाम है the human problems of an industrialised civilisation. तो ये बुक का नाम भी आपको ध्यान रखना है, ये कब आई ये भी आपको ध्यान रखना है। अब इनके साथ एक अपना एसोसिएट था, उनका नाम था फ्रिट्ज रॉथलिसबर्गर, ठीक है। तो ये जो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है, ये देखिए, ये फोटो आप देख सकते हैं एल्टन मायो का अपने हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में।
तो मुस्कुराता हुआ जो चेहरा है वो एल्टन मायो हैं। और आगे देखते हैं कि इल्यूमिनेशन टेस्ट में क्या हुआ। मतलब जो प्रकाश, इसका जो ऑब्जेक्टिव यही था कि जो प्रकाश है उसको कम ज़्यादा हम करते हैं तो किस तरह से प्रोडक्टिविटी में वर्कर्स की एफिशिएंसी में चेंज आता है। तो इसका जो हाइपोथेसिस था, यानी कि जो अनुमान था इस रिजल्ट का ये था कि जो प्रोडक्टिविटी है वो इंक्रीज होगी जैसे जैसे हम लाइट इंटेंसिटी बढ़ाएंगे, यानी कि प्रकाश हम ज़्यादा देंगे तो जो है प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी और अगर हम प्रकाश कम कर देंगे तो प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी। अब देखिए जो इसका ऑब्जेक्टिव था इस स्टडी को करवाने का, वो हमारी उस जनरल इलेक्ट्रिक की कंपनी ने ही करवाया था इसको। तो जनरल इलेक्ट्रिक कंपनी थी, तो उनका जो ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि लोगों को, दूसरी कंपनी को एनकरेज किया जाए आर्टिफिशियल लाइट खरीदने के लिए, है ना, क्या, ताकि, क्योंकि ये बताना चाहते थे कि जब हम आर्टिफिशियल लाइट लगाते हैं, प्रकाश बढ़ाते हैं तो प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। तो इसीलिए ये अपना जो मार्केटिंग करना चाहते थे, बताना चाहते थे कि आप आर्टिफिशियल लाइट लगाइए, और इनका जो लाइट बनाने का काम था, वायर्स बनाने का काम था, तो अपना एक स्टडी कंडक्ट करवाने का एक मेन जो रीज़न था वो यही था। लेकिन जब इसके रिजल्ट आए तो वो बहुत शॉकिंग थे। तो समझने की कोशिश करते हैं कि क्या टेस्ट था और कैसे रिजल्ट क्या क्या है। तो इसमें क्या हुआ कि ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज़ को टेस्ट रूम में रखा गया और अलग-अलग वहाँ पे प्रकाश की जो अलग-अलग प्रकाश की मात्रा, मतलब लाइट इंटेंसिटी को अलग-अलग रखा गया अलग-अलग रूम में, और देखा गया कि जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हुआ। यानी कि समझते हैं कि 100 वाट एक, एक रूम में 100 वाट का बल्ब, दूसरे रूम में 200, तीसरे रूम में 300, चौथे रूम में 500 वाट का, तो प्रोडक्शन जो है वो बढ़ा, है ना। 500 वाट जिसमें था उसमें प्रोडक्शन मैक्सिमम था, लेकिन 500 वाट के आगे हमने जब 600 वाट, 700 वाट, 1000 वाट के बल्ब रखे अलग-अलग रूम में, तो जो प्रोडक्शन है वो कांस्टेंट हो गया। मतलब 500 वाट के बाद जो मैक्सिमम था कि हाँ इतना ही प्रोडक्शन रहेगा, और उसके बाद वो बढ़ा नहीं, ठीक है। तो एक, एक समय पे जाके, एक लाइट इंटेंसिटी पे जाके वो स्टेबल हो गया। अब उसके बाद क्या हुआ कि एक मेजर जो चेंज, जो ये उम्मीद कर रहे थे कि हम अगर इंटेंसिटी को कम करेंगे तो प्रोडक्शन डिक्रीज होगा, लेकिन ये हुआ नहीं। ये क्या हुआ कि जब वो वापस कम करने लगे, 500 वाट को उन्होंने जब 100 वाट किया या 100 वाट को भी हटा लिया उन्होंने और नेचुरल लाइट लगा दी, तो, तो भी जो प्रोडक्शन था वो वही रहा जो 500 वाट के बल्ब के टाइम लगा था उस टाइम पे। तो जब लाइट इंटेंसिटी हमने कम की तो प्रोडक्शन कम नहीं हुआ। तो यहाँ पे इनको समझ नहीं आया कि क्या और फैक्टर्स होंगे, कुछ और फैक्टर्स होंगे जिनकी वजह से प्रोडक्टिविटी पे इफेक्ट हुआ। तो यहाँ पे देखिए, after the illumination test other environmental changes, जैसे कि दूसरे चेंज इन्होंने किए, जैसे कि क्लीनिंग वर्क स्टेशन, टेबल को साफ किया, वर्क स्टेशन को इधर उधर खसकाया, तो साफ सफाई का ध्यान रखा, तो इन सारी चीज़ें जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं उनको भी इन्होंने चेंज किया। लेकिन रिजल्ट क्या मिला कि प्रोडक्टिविटी जो है वो छोटे समय के लिए बढ़ी, लेकिन जब एक्सपेरिमेंट ख़त्म हुए, जब एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करना या फिर बंद कर दिया, तो वापस से प्रोडक्टिविटी अपने आप डिक्रीज हो गई। तो ये एक बड़ा रिजल्ट यहाँ पे सामने आया, लेकिन यहाँ समझ नहीं पाए कि ये चेंज क्यों हुआ।
है ना। तो इसको, इसके लिए उन्होंने दूसरे एक्सपेरिमेंट्स भी किए। देखिए, the, the workers productivity seem to improve when changes were made. जब चेंजेस मेड किए गए तो प्रोडक्टिविटी बढ़ी, लेकिन जब स्टडी एक्सपेरिमेंट खत्म हुए तो वो एकदम से कम हो गई। अब since the results of the first experiment were not anticipated then other experiments were carried out. अब दूसरे एक्सपेरिमेंट इन्होंने किए, लेकिन पहले एक्सपेरिमेंट से ये जरूर समझ में आया कि एक्सपेरिमेंट जब आप करते हो, जब आप वर्कर्स को ऑब्जर्व कर रहे हो तो उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ गई है और वो बढ़ी भी रहती है। वो जब आप एक्सपेरिमेंट खत्म कर देते हो तो वो जो प्रोडक्टिविटी है वो अपने आप कम हो जाती है। तो ये पहला कंक्लूजन वहाँ से निकला। अब इसको प्रूव करने के लिए आगे और एक्सपेरिमेंट्स किए गए। तो दूसरा जो हमारा एक्सपेरिमेंट था वो था रिले असेंबली एक्सपेरिमेंट। अब इसमें क्या हुआ कि दो, अ, औरतों को या दो फीमेल को चूज़ किया गया और बोला कि अपनी दोस्तों को, सहेलियों को, मित्रों को आप चार अलग अपने दोस्तों को बुला लीजिए अपने ग्रुप में, और उन छः जो ग्रुप फीमेल का ग्रुप था उनको एक अलग रूम में, स्पेशल रूम में, सेपरेट रूम में रखा गया पाँच साल के लिए। और उनको काम क्या था कि जो रिले असेंबली, जो टेलीफोन के जो स्विच होते हैं, रिले स्विच, उसको बनाने का काम था। अब इस रूम में क्या हुआ था कि एक सुपरवाइज़र भी रखा गया जो बहुत एम्पैथेटिक था, यानी कि जो एम्पैथी देता था उनको, सिंपैथी देता था, उन, उनके साथ बात करता था, उनकी प्रॉब्लम्स होती थी तो सुनता था और कोई सजेशंस होते थे वो इनकॉर्पोरेट करता था और उनको बताता भी रहता था कि आपकी प्रोडक्टिविटी बहुत अच्छी है, कम है, कम हुई है तो भी बताता था। तो एक फ्रेंडली रिलेशन था सुपरवाइज़र का, और वो जो ग्रुप था उनके, उनके आपस में भी एक फ्रेंडली रिलेशन था, और इनको पाँच साल के लिए उस रूम में काम करना था। अब द रिसर्चर्स जो थे उन्होंने भी पाँच साल यही डिफरेंट वेरिएबल्स को भी चेंज किया। पहला तो यही चेंज किया कि, अ, एक सुपरवाइज़र रखा, और दूसरा कि बहुत सारे जो वेरिएबल्स थे, जैसे कि उनको ब्रेक दिए गए पाँच पाँच मिनट के, उनसे पूछ के ब्रेक दिए कि आपको किस टाइम पे ब्रेक चाहिए, एक बारह बजे चाहिए, एक चार बजे चाहिए, चाय के ब्रेक पाँच मिनट के। फिर उसके बाद इन ब्रेक की जो पाँच मिनट को दस मिनट किया गया, पंद्रह मिनट किया गया, फिर उन, उन ब्रेक्स में उनको चाय की जगह खाना या नाश्ता खिलाया जाने लगा। उसके बाद उनका जो दिन का टाइम जैसे नौ घंटे का था, छः बजे छुट्टी होती थी तो पाँच बजे करने लगे, साढ़े चार पे करने लगे। तो इस तरह के वेरिएबल्स को भी उन्होंने चेंज किया। लेकिन रिजल्ट क्या आया इसका? अब रिजल्ट देखिए, रिजल्ट यहाँ पे फिर से बड़ा जो एंटिसिपेट उन्होंने किया था वो नहीं था। अब देखिए result, changing a variable usually increased productivity, मतलब प्रोडक्टिविटी वेरिएबल चेंज करते गए हम, जब ब्रेक चेंज किया या खाना वगैरह देना लगे या टाइम कम किया तो प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हुई। लेकिन यहाँ पे एक बड़ी चीज़ ये है कि even if the variable was just a change back to the original condition, जब भी प्रोडक्टिविटी जो थी वो सेम रही। यानी कि जब आप ब्रेक दे रहे हैं दस मिनट का और दस मिनट को वापस पाँच मिनट कर रहे हैं, या जब आप खाना दे रहे हैं उनको और वो खाना वापस बंद कर दे रहे हैं, या फिर जब आप छः बजे तक काम उनसे करवा रहे हैं और पाँच बजे जब आप, आपने टाइम कम कर दिया और वापस उसको बढ़ाया, यानी कि जब आपने रिवर्स चेंज किए तो भी प्रोडक्टिविटी कम नहीं हुई। तो दोनों ही एक्सपेरिमेंट पे इनको ये समझ में आया कि जब आप एक्सपेरिमेंट करते हो, ऑब्जर्व करते हो, तो आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। अब जो कंक्लूजन थे इन दोनों एक्सपेरिमेंट से, जो मेन है वो यही निकले कि employees worked harder because they thought they were being monitored individually. यानी कि जो फैक्टर्स थे, जो चेंज आपने किए, ब्रेक्स, खाना और टाइम कम करना, इनका भी इफेक्ट हुआ, लेकिन इतना इम्पोर्ट ज़्यादा जो इफेक्ट है वो किस चीज़ का था कि वो मॉनिटर किए जा रहे हैं, इंडिविजुअल उन पे ध्यान रखा जा रहा है, उनके साथ कोई बात करने वाला है, उनके पास एक ग्रुप है आपस में बात करने के लिए, एक सुपरवाइजर है जो उनसे सिंपैथी रखता है, उनके सजेशंस को इनकॉर्पोरेट करता है। तो दूसरा जो हमारा कंक्लूजन है वो यही है कि चूजिंग वंस ऑन कोवर्कर्स, अपने दोस्तों के साथ काम करना, वर्किंग एज ए ग्रुप, पूरे ग्रुप में team work, being treated as special. अब स्पेशल ट्रीटमेंट कैसे मिला उनको, क्योंकि उनको एक सेपरेट रूम में रखा गया जहाँ का माहौल बहुत अच्छा था, साफ सफाई थी। And having sympathetic supervisor were the real reasons for the productivity increase. मतलब अगर आपके पास सिंपैथेटिक सुपरवाइजर है और अगर आपको जो स्पेशल ट्रीटमेंट मिला है, आपके आपका आसपास के लोग हैं जो इनफॉर्मल, जिनसे आप बात कर सकते हैं, जिनके साथ आप बैठ के चाय पी सकते हैं, तो इन सारी जो चीज़ें, जो सोशल फैक्टर्स है, इन सारे जो इनफॉर्मल डिस्कशन है आपका अपने दोस्तों से, आपके आसपास के जो लोग बैठे हैं आपके साथ काम कर रहे हैं, वो चीज़ें ज़्यादा इम्पैक्ट कर रही है प्रोडक्टिविटी से। किससे ज़्यादा? जो आप दूसरे चेंज कर रहे हैं एनवायरनमेंट में, जो खाना का ब्रेक या फिर जो जो भी चेंज आप कर रहे हैं, उनसे ज़्यादा इम्पैक्ट ये सारी चीज़ें कर रही है। तो इन दोनों एक्सपेरिमेंट से हमारे ये कंक्लूजन निकले। अब जो एल्टन मायो ने एक इंटरप्रिटेशन दिया यहाँ पे कि the six individuals became a team, एक टीम की तरह उन्होंने काम किया, and the team gave itself wholeheartedly and spontaneously to the cooperation in the experiment. मतलब उनका कोऑपरेशन दिया उन्होंने एक्सपेरिमेंट में और उन्होंने अपने पूरे दिल से काम किया। और ये था कि जो आप जब आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो एक्सपेरिमेंट का भी, एक्सपेरिमेंट जो कर रहे हैं उनको भी पूरा कोऑपरेट, उनके साथ पूरा कोऑपरेट किया। और उनका एक मानना ये था कि उससे भी उनकी प्रोडक्टिविटी बढ़ी क्योंकि एक्सपेरिमेंट किया जा रहा था, उनको पता था कि एक्सपेरिमेंट हो रहा है। अब the Hawthorne study showed that people's work performance is dependent on social issues and job satisfaction. अब सोशल इश्यूज का मतलब यही है कि आसपास के लोग, आपके सोसाइटी, जो भी आप आसपास बात करने वाले कोई हैं या सुपरवाइजर आपका कितना आपसे बात करता है, कितना फ्रेंडली है, ये सारी चीज़ें और जॉब सेटिस्फेक्शन, उन सारी चीज़ों से आपको जॉब सेटिस्फेक्शन मिलेगा। ये एक बड़ा फैक्टर है आपकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने में। अब ये जो पॉइंट है तीसरा, इसमें यह है कि मॉनेटरी इंसेंटिव यानी कि पैसा, salary and good working conditions, जो आप एनवायरनमेंट में चेंज करते हैं, साफ सफाई या ब्रेक चेंज करना या खाना देना, ये सारी चीज़ें are generally less important in improving employee productivity. मतलब ये कम इंपॉर्टेंट है। किस चीज़ से कम इंपॉर्टेंट है कि आप अगर इंडिविजुअल नीड को और डिज़ायर्स को पूरा कर रहे हो, और इंडिविजुअल नीड और डिज़ायर्स क्या है कि हम एक ग्रुप में काम करें, हमको अपनापन मिले, हमको अपने लोग मिले बातचीत करने के लिए, इनफॉर्मल डिस्कशन हो हमारा, इंक्लूडेड इन डिसीजन मेकिंग, मतलब वो लोग अपना, जैसे सुपरवाइजर उनसे सलाह लेता था, सजेशंस लेता था, तो डिसीजन मेकिंग में उनका योगदान हो, ये सारी चीज़ें ज़्यादा इम्पेक्ट करती है प्रोडक्टिविटी पे।
अब जो तीसरा एक्सपेरिमेंट था वो था हमारा मास इंटरव्यू। इसमें इक्कीस सौ लोगों का जो इंटरव्यू लिया गया और जो मेथड था, पहले डायरेक्ट क्वेश्चनिंग होती थी कि सेम क्वेश्चन सबसे पूछा जाने लगा, सबको क्वेश्चन पता थे, बाहर जाके बता देते थे कि ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, सबको पता था, तो डायरेक्ट क्वेश्चनिंग होता था पहले, शुरुआत में डायरेक्ट क्वेश्चनिंग होने लगी, लेकिन फिर उसको चेंज किया गया इनडायरेक्ट क्वेश्चनिंग से, नॉन डायरेक्टिव क्वेश्चंस, मतलब उनसे एक जैसे कॉफ़ी पे बातचीत कर रहे हैं कि इंटरव्यू हो रहा है कि नॉर्मल आपकी बातचीत है कि कैसा कुछ तो भी जो फ्लो के साथ क्वेश्चन आ रहा है सुपरवाइजर के, वो एक अपनेपन अपना मान के उससे एक डिस्कशन हो रहा है, तो उसको पहले डायरेक्ट क्वेश्चनिंग से इनडायरेक्ट क्वेश्चनिंग की तरफ इसको शिफ्ट किया है। तो उसमें कंक्लूजन क्या निकला कि जो मोरल है वर्कर्स का वो इंक्रीज हुआ जब आप इनडायरेक्ट क्वेश्चनिंग करते हैं, यानी कि जब आप फ्लो के साथ उनसे बातचीत करते हैं और बातचीत के बीच में उनसे क्वेश्चंस पूछते हैं, उनकी तकलीफें पूछते हैं, तो उनका मोरल जो है वो बढ़ता है। अब opportunity to talk and grievance redressal can improve the morale of workers, क्योंकि आप उनको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, वो अपने एक ऑनर से या मैनेजर से बात कर रहा है, इनफॉर्मल डिस्कशन हो रहा है, है ना, नॉन डायरेक्ट क्वेश्चंस हो रहे हैं, तो उनको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है उनसे बात करने की, और अगर उनकी कोई तकलीफ है तो उनको सॉल्व करने की ना, उनकी बातचीत से वो सॉल्व करेंगे। तो ये इससे क्या हुआ कि उनका मोराल बढ़ा, और मोराल अगर बढ़ेगा तो प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज हुई। अब वर्कर्स आर अफेक्टेड, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि workers are affected by both inside and outside experiences, that is social factor is important for increasing their productivity. यानी कि इनसाइड फैक्टर मतलब जो अंदर जो सोशल फैक्टर है कि आपके आसपास के दोस्त, सुपरवाइजर जो एम्पैथेटिक है, डिसीजन मेकिंग में आपका कितना योगदान है, ये सारी चीज़ें तो इम्पैक्ट करती है, लेकिन आउटसाइड फैक्टर यानी कि सोसाइटी में आपको कैसा ट्रीट किया जा रहा है, सोसाइटी आपको एक्सेप्ट कर रही है क्या नहीं है एज ए वर्कर, है ना, कितना आपको फैसिलिटीज़, सोशल जो आपके पूरी सोसाइटी है, सोशल फैक्टर्स जो भी हैं आपके, जो फैमिली है और आस पड़ोस पड़ोस वाले जो लोग हैं उनके साथ आपका व्यवहार कैसा है, ये सारी चीज़ें भी आपकी प्रोडक्टिविटी पे इम्पैक्ट करती है। तो ये एक बड़ा यहाँ पे कंक्लूजन यहाँ से निकला। अब जो चौथा एक्सपेरिमेंट था हमारा वो था बैंक वायरिंग रूम एक्सपेरिमेंट। अभी देखिए इसमें जो था, इसका जो ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि अगर हम इंसेंटिव बढ़ाते हैं, सैलरी बढ़ाते हैं, तो उसका जो प्रोडक्टिविटी है उस पर कैसे इम्पैक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे टोटल चौदह वर्कर को सिलेक्ट किया गया, जिसमें तीन वायरमैन थे जो वायर बनाते थे, तीन नौ वायरमैन थे सॉरी, और तीन सोल्डरमैन थे जो सोल्डरिंग करते थे, और दो इंस्पेक्टर थे यानी कि जो इंस्पेक्शन करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो चेंजेस थे वो ये थे कि उनको एक सेग्रीगेटेड वर्क एरिया दिया, यानी कि सबको आसपास कोई बात करने वाला नहीं था, अलग-अलग उनको आ, काम करने के लिए दूर दूर रखा गया। दूसरा कि कोई मैनेजमेंट विजिट्स नहीं होती थी, और ऑब्जर्वर भी क्या करता था कि सिर्फ डाटा रिकॉर्ड करता था, उनसे बातचीत नहीं करता था, उनके सजेशंस नहीं लेता था। ये सारी चीज़ें उन्होंने बंद कर दी। लेकिन जो सैलरी थी, पे स्केल था, वो उनका बढ़ा दिया। लेकिन रिजल्ट क्या निकला कि प्रोडक्टिविटी जो है वो कम हो गई। तो यहाँ ये पता चला कि आप इंसेंटिव बढ़ाते हैं लेकिन जो सोशल इश्यूज है उनको आप नेग्लेक्ट कर देते हैं, जो सोशल फैक्टर्स है उनको नेग्लेक्ट करते हैं, तो प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ेगी। अभी इसका रीज़न ये था कि आपको अलग-अलग रखा जा रहा है, आपकी सैलरी बढ़ाई जा रही है, तो उनके मन में ये था वर्कर्स के कि हमारी सैलरी बढ़ा रही है तो शायद हो सकता है हम अच्छे से काम करें ज़्यादा पैसे में तो हमको ज़्यादा पैसा देंगे, लेकिन जो दूसरे लोग हैं जो कम काम कर पा रहे हैं उनको शायद निकाल दिया जाए। ये सोच के उन्होंने अपनी प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज नहीं किया। यहाँ से ये जो है कंक्लूजन निकला। अब पूरी जो स्टडी थी, ये Hawthorne Experiments जो हुए, इसका कंक्लूजन क्या था? अब देखिए, Hawthorne studies showed that people's work performance is dependent on social issues and job satisfaction and that monetary incentives and good working conditions are generally less important. Monetary incentive और गुड वर्किंग कंडीशंस जो है वो कम इंपॉर्टेंट है किसी एम्प्लॉय की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए। ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि meeting individual needs, that is desire to belong to a group, एक ग्रुप अपने दोस्तों के साथ काम करना, इनफॉर्मल जो डिस्कशन है वो इंपॉर्टेंट है, और जो डिसीजन मेकिंग में उनका योगदान है वर्कर्स का वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उस प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने में। अब ये पूरा जो कंक्लूजन है इस पूरी स्टडी से समझ में आया कि जो सोशल फैक्टर है, जो इनफॉर्मल डिस्कशंस है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जो यहाँ से एक टर्म भी उभर के आया जिसको हमने बोला Hawthorne इफेक्ट। इसका मतलब यही है कि देखिए, जब आप, अ, कोई वर्कर काम कर रहा है और उसको आप कंटिन्यूस ऑब्जर्व कर रहे हैं, उस ऑब्जर्वेशन में है वो, तो उसका जो प्रोडक्टिविटी है वो चेंज होगा डेफिनेटली, है ना, उसमें एक बायसनेस आ जाएगी। जब आप ऑब्जर्व कर रहे हो तो वो प्रोडक्ट अपना ज-, काम ज़्यादा अच्छे से करेगा, है ना, कोई सुपरवाइजर उसको ऑब्जर्व कर रहा है तो। तो यही होता है Hawthorne इफेक्ट कि जब कोई ऑब्जर्व करता है तो प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है, लेकिन जो आप एक्सपेरिमेंट करने के जो कंडीशंस को चेंज कर रहे हैं उससे प्रोडक्टिविटी में चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन ऑब्जर्व कर रहे हैं उसकी वजह से चेंजेस आ रहे हैं, है ना। तो Hawthorne इफेक्ट यही है कि बायसनेस जो है इस एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करने में आई है, और आप जो एक, जो कंडीशंस को चेंज करते हैं उसका इम्पैक्ट नहीं है, इम्पैक्ट उसका है कि आप उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो इसी को Hawthorne इफेक्ट कहा गया। तो मुझे लगता है कि आपको Hawthorne इफेक्ट समझ में आया होगा, और इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगला जो वीडियो है हम इसको कंटिन्यू करेंगे इवोल्यूशन को, और हम समझेंगे Scientific Management जो हमारा एफ डब्ल्यू टेलर ने दिया, और काफ़ी इसमें जो इवोल्यूशन है human relation, human resource management का, उसको समझने की कोशिश करें। तो मुझे लगता है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको समझ में आई ये चीज़ें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you so much.